हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी मेरे दोस्तों? कम मतलब मेरे दोस्तों, आज हम लोग बनाने वाले हैं ये कांजी वड़े तो नहीं लग रहे, ये दही वड़े हैं बे, dahi bhalle, बड़े नहीं dahi bhalle हैं। आज dahi bhalle बनने वाले हैं, बहुत ही लल्लन टॉप dahi bhalle बनेंगे, सॉफ्ट बनेंगे और होली आ रहा है तो ये बनाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। चिड़िया चिचहा रही है, उसे इग्नोर कीजिए, मुझे आ, समीप पाइए। तो ये उड़द की दाल है, उड़दी का दाल, आ, हम लोगों के बिहार में उड़दी का दाल बोलते हैं। चार घंटे भिगो लिया है हमने, सौ ग्राम उड़दी का दाल था, चार घंटे भिगोया है, पानी फेंक दिया है और बाकी सब हम ये जो मिक्सर जार है इसमें हम डाल देंगे। अबे कितना घसड़ेगा बे, छोड़ दे, जाली है, होल हो जाएगा उसमें। अब ले, अब स्पून हटा दिया तो हाथ से घसड़ने लगा। बस कर, थोड़ा बहुत छोड़ दे, नन्हे मुन्ने बच्चिड़िए चुड़ियों के लिए छोड़ दे थोड़ा ना, भारतीय इंसान कभी नहीं छोड़ेगा, ठीक है। इसे हम कम से कम पानी डाल के मिक्सर जार में पीस लेंगे और हाथ घुसेड़ देना है आपको इस जार में, और पूरा जो अंदर से पूरा सारा जो ये माल है वो मतलब ये जो मिक्सचर है निकाल लेना है। अरे बस कर, नट बोल्ट ढीले करेगा मिक्सर के क्या है, बस कर यार, मतलब हद है। हुँ? अब आपको इसको फेंटना है। देखिए फेंटना इतना है कि आपके दिल से आवाज आए, अब थक जाएं, बोले कि ओह यार बाहर ही जाके खा लेते ये dahi bhalle तो कितना अच्छा रहता, लेकिन घर का स्वाद घर में ही मिलेगा मेरे दोस्त, तो फेंटना बहुत ज़रूरी है। कम से कम दस मिनट तक फेंटिएगा, इसका कलर है ना एकदम चेंज हो जाएगा, सफ़ेद हो जाएगा भगभगा के एकदम। देखिए सफ़ेद हो गया ना, देखिए फिर से फेंट रहे हैं, ठीक है। अब ये फेंटा चुका है, अब हम इसको, अरे, अरे चमड़ा निकालेगा क्या हाथों का, इतना क्या रगड़ रहा है भाई, हैं, छोड़ दे, बच्चे की जान लेगा, बस कर <laughs> अबे बस कर। अब हम इसमें डाल देंगे जीरा एक चौथाई चम्मच, और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे नमक जो कि होगा स्वाद अनुसार, और फिर से हम थोड़ा सा इसे मिला लेंगे। पहले जैसा रगड़ा था वैसे नहीं है, बस अब मिला लेना है, ज़्यादा नहीं रगड़ना, मेरे चमड़े ढीले हो जाएंगे हाथों के नहीं तो। अब इसे छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए मतलब ढक के छोड़ दीजिएगा, आधा घंटा के लिए छोड़ दीजिएगा। आधा घंटा के बाद देखिए पानी में हाथ डुबा देना है, देखिए ऐसे डुबा लीजिएगा और बस सीधे ऐसा उठाइएगा, उसमें से बैटर और डाल दीजिएगा, जैसे पकौड़ी तलते ना वैसे तल लीजिएगा, लेकिन बार बार पानी में हाथ डुबाना होगा तभी ये छूटेगा हाथ से, ठीक है। अलट पलट के पकाइएगा, ज़्यादा देर लगता भी नहीं है इसको सीझने में, मतलब कि पकने में, आ, तीन मिनट या दो से तीन मिनट बहुत होगा, ऐसा कलर आ जाएगा। तो अब इसको आपको छान के जो है निकाल लेना है। बिहारी हैं तो रंग तो आ ही जाएगा वैसा है। तो अब निकाल लिया है, इसे ठंडे पानी में डाल देना है। ठंडे मतलब फ्रिज का पानी नहीं है ये, नॉर्मल जो घर में पानी रहता है वो ठंडा पानी डाल के एक घंटे के लिए छोड़ दीजिएगा। ये अपने आप है ना नीचे बैठ जाएंगे। फिर आपको इसमें से ऐसे निचोड़ निचोड़ के भल्ले निकाल लेने। आय हाय, स्ट्रीट वाली प्लेट ले ली मैंने, थोड़े से दबा दिए हैं मैंने। और ये मीठी दही है, सिंपल फेटी हुई मीठी दही है, अमूल दही है ये, मैं खुद लेके आया हूँ आज, एक लीटर दूध लेके आया था मैं, दूध नहीं दही। और वही इसके ऊपर आप खूब सारा dahi bhalla है तो खूब सारा डालिए, और इमली का चटनी, इसका रेसिपी नहीं है, अरे बहुत रेसिपी अपलोड किए हैं, देखिएगा हमारे चैनल पर जाके। ऊपर से थोड़ा हरिया हरियर धनिया का चटनी, नॉर्मल चटनी जो हरा धनिया का होता है, नींबू पुदीना, हरी मिर्च और नींबू का, ये सब का धनिया। ये थोड़ा हम इसके ऊपर जो क्या है जीरा पाउडर और थोड़ा सा कलर के लिए लाल मिर्च पाउडर डाल दिए। कलर है ना देखने में अच्छा लगेगा, तभी तो आप लोग वीडियो देखेंगे, ऐसे ही नहीं देखते रहते तो कलर से क्या देखेंगे। तो देखिए बन चुका है, होली में ज़रूर करिएगा, हुड़दंग कीजिएगा और ये खाइएगा, पीजिएगा, मतलब पीजिएगा कम खाइएगा ज़्यादा, ठीक है। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हैप्पी दशहरा, मतलब होली, हैप्पी होली तब तक के लिए।